बिहार के लोगों को स्मार्ट मीटर से दिक्कत है तो तेजस्वी यादव दुबई के किसी शानदार होटल से लाइव आते हैं और गिनवाते हैं कि देखिए मीटर के दिक्कत से बिहार वाले बड़ी परेशान हैं। आज बिहार के लोग बाढ़ से त्रस्त हैं, तब तेजस्वी यादव ये याद दिला रहे हैं कि उनके पिता ने 2008 में क्या किया था और अब तक तेजस्वी यादव जहां पर होने चाहिए थे वहां पर क्यों नहीं है। इसी सवाल के साथ इस खबर की शुरुआत हम करना चाहते हैं। आमतौर पर अगर हम नेता प्रतिपक्ष होते, अगर हम दो बार किसी राज्य के उप मुख्यमंत्री बन गए होते, तो मेरा कर्तव्य यही होता कि हम पहले तो सबसे पहले उस एरिया में जाएं जहां पर लोगों को हेलीकॉप्टर से अनाज बांटने वाला नौबत आ गया है। और जब तेजस्वी यादव इस बात का दावा करते हैं कि भाई हमसे बड़ा नेता कोई है ही नहीं है, हमारे पिता ने जो बिहार के लिए करके दिखाया है वो शायद कोई और कभी कर ही नहीं पाएगा, तब तब पत्रकारों के मन में यह सवाल आता है कि जब जब बिहार को तेजस्वी यादव की जरूरत होती है तब तब तेजस्वी यादव ग्राउंड पर क्यों नहीं दिखते हैं। पांच दिन बीत चुके हैं कोसी का पानी आए हुए और पांच दिनों में तेजस्वी यादव का सिर्फ पोस्ट आया है, उनकी शक्ल जमीन पर तो किसी ने नहीं देखी। अब हो सकता है कि वो छुप छुप कर रात में जाकर अनाज बांटते होंगे, इसका जानकारी मेरे पास नहीं है। तेजस्वी यादव आमतौर पे कुछ भी करते हैं तो उनकी सोशल मीडिया की टीम, उनकी IT cell की टीम इतनी ताकतवर है, इतना ज्यादा रिसर्च करती है कि वो पोस्ट, उनका फोटो, उनका वीडियो, उनका रील्स झट से उनके सोशल मीडिया पर आ जाता है। लेकिन अगर पिछले पांच दिनों में तेजस्वी यादव का सोशल मीडिया साइट आप खोलेंगे, अगर राष्ट्रीय जनता दल RJD का जो सोशल मीडिया ऑफिशियल साइट्स है, Facebook का, Instagram का, Twitter का, वहां पर भी आप जाएंगे तो आपको ये तो खबर दिख जाएगी कि बिहार बाढ़ से त्रस्त है और हर बार बिहार के साथ ऐसा क्यों होता है। लेकिन अगर आप एक भी ऐसा तस्वीर खोजने का प्रयास करेंगे जहां पर तेजस्वी यादव जाकर लोगों के बीच में कुछ बांट रहे हो, कुछ मदद कर रहे हो, उनको ढांढस ही बंधा रहे हो, तो आपको एक भी ऐसी फोटो तेजस्वी यादव की तो कम से कम नहीं मिलेगी। अब कई सारे सवाल उठते हैं, सवाल उठते हैं कि जब तेजस्वी यादव 2025 में मुख्यमंत्री बनने का तैयारी कर रहे हैं और नेता प्रतिपक्ष होकर उनका हाल यह है कि जब जब बिहार पर आपदा आती है तब तब तेजस्वी यादव वहां से नदारद रहते हैं, उनको कोई नहीं देखता है। खूब बढ़िया से वो भाषण देते रहते हैं अपने सोशल मीडिया पर और लोगों को शेखी बघारते रहते हैं कि जब उनके पिता सत्ता में हुआ करते थे तब उन्होंने बिहार के लिए क्या किया। लेकिन अगर आज की बात की जाए, आप मान सकते हैं कि कम से कम 15-16 जिला बिहार का ऐसा है जहां त्राहिमाम मचा हुआ है, लोग का घर टूटकर पानी में समा गया है, लोग छत पर रहने को मजबूर हैं। पटना की बात करिए तो मरीन ड्राइव पर टेंट लगा हुआ है, माल गोरू तो मर गए हैं खाए बिना, लेकिन नेता प्रतिपक्ष गरीबों के मसीहा आर्थिक और सामाजिक न्याय के मसीहा तेजस्वी यादव कहीं दिख नहीं रहे हैं। हो सकता है और सुनने में आ रहा है कि तेजस्वी यादव दुबई से लौट आए हैं और अब हो सकता है कि कल से दिखने लगेंगे, लेकिन पांच छह दिन बाद जब पप्पू यादव, जो एक आदमी नॉर्मल सा है, वो आदमी मसीहा अपने आप को खुद नहीं कह रहा है, वो जाकर लोगों को पैसा बांट रहे हैं। इसके अलावा ऐसे कई लोग हैं जो मदद कर रहे हैं, एनजीओ वाले हैं, कई लोग अपने पर्सनल लेवल पे कर रहे हैं, लेकिन तेजस्वी यादव जिनको मुख्यमंत्री बनना है, जो दो बार डिप्यूटी सीएम रह चुके हैं, उनका अगर आप खोजबीन करिएगा तो ग्राउंड पर तेजस्वी यादव आपको बिल्कुल नहीं दिखेंगे। और बाद में हो सकता है आकर वो इस बात का दावा कर दे कि अरे महाराज, RJD का कार्यकर्ता बहुत मेहनत कर रहा था। लेकिन सवाल आपको अपने नेता से इसलिए पूछना जरूरी है क्योंकि अगर आपका नेता इस बात का दावा कर रहा है कि हम बिहारियों के लिए हर वक्त मौजूद रहेंगे, तो ऐसे वक्त में तेजस्वी यादव कहां है? तेजस्वी यादव क्यों नहीं अपने हाथ में चावल, दाल, तेल, सब्जी लेकर पैकेट बनाकर अपने जो उनका कोष है RJD का पार्टी कोष, उसमें से पैसा निकालकर लोगों के बीच बांटे, ताकि लोगों के बीच इस बात का भरोसा रहे कि हमारे नेता हमारे साथ चट्टान की तरह खड़े हैं। ये बात तो सब लोग जानते हैं कि nitish kumar ने बिहार को कैसे बर्बादी की ओर ढकेल दिया है, लेकिन जो युवा तुर्क बनने का प्रयास तेजस्वी करते हैं, उस युवा तुर्क से लोगों को उम्मीदें होती हैं। और फिलहाल अगर आप बिहार के लोगों का सोशल मीडिया खोलेंगे तो वहां पर लोग ये सवाल पूछ रहे हैं कि देखिए जरा, Lalu जी के लाल और बिहार के भविष्य के होने वाले मुख्यमंत्री कहां हैं, दुबई से लौटे कि नहीं? क्यों सिर्फ पोस्ट लिखकर बता रहे हैं कि उनके पिता ने क्या किया? क्यों नहीं खुद से कुछ करके दिखा दे रहे हैं कि देखो हमको बिहार की जनता से इतना प्यार है कि हम उनके लिए कुछ भी करने को तैयार हैं। बाकी आपका इस पर क्या विचार है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत है, बहुत बहुत धन्यवाद।